काफ़ी मरीज हमारे पास आते हैं और पूछते हैं कि एमआरआई में बताइए कि दिक्कत क्या है। तो इसका एक बड़ा बेसिक सा तरीका है जो हम आज आपको बताएंगे। जैसे ये एमआरआई स्पाइन का है और इस स्पाइन के एमआरआई में पूरी वर्ट, सारे वर्टिब्रा दिखाए गए हैं, सारे मणके ऊपर से लेके नीचे तक। तो ये जो कट है स्पाइन के एमआरआई का, ये ऐसा है कि जैसे आप मेरे को ऐसे साइड से देख रहे हो और मेरी पूरी स्पाइन जो है आपको इस एमआरआई में दिख रही हो। तो जब हम इस एमआरआई को देखते हैं तो ये चौकोर चीजें जो दिख रही हैं ये सारे हैं मणके या वर्टिब्रा। इनके बीच में ये होती हैं डिस्क, ये जो आपको पतली पतली सी दिख रही हैं, और पीछे से ये जो जा रही होती है लंबी सी, ये रस्सी जैसी चीज, ये है आपकी नसें या फिर की स्पाइनल कॉर्ड। तो ये कट जो हम साइड से देख रहे हैं इसमें हमें बेसिकली दो तीन चीजें देखनी होती हैं। एक तो ये कि सारी हड्डियां जो हैं ऐसी चौकोर है कि नहीं। अगर वो चौकोर नहीं है इसका मतलब कहीं पे टूट गई है, कोई फ्रैक्चर है। दूसरी चीज हमें देखनी होती है कि डिस्क कैसी है। तो नॉर्मल डिस्क जो होती है वो कभी भी इस पीछे सफेद चीज को नहीं दबाती, मतलब नॉर्मल डिस्क जो है हमेशा नसों से दूर रहती है। तो अगर कभी डिस्क पीछे आ रही हो और इस नस को दबा रही हो तो फिर वो दिक्कत की बात है, उसको हम स्लिप डिस्क कहते हैं। और तीसरी चीज जो आप इस कट में देख सकते हैं वो ये कि ओवरऑल अलाइनमेंट जो है स्पाइन का कैसा है। अलाइनमेंट से मेरा मतलब है कि जैसे ये जो कर्व है ये ये ऐसा ही होता है नॉर्मल स्पाइन में, मतलब मतलब गर्दन में ऐसा एक कर्व होता है पीछे की तरफ, फिर यहाँ पे कर्व होता है आगे की तरफ, और फिर यहाँ पे कर्व होता है पीछे की तरफ। तो ये तीन कर्व होते हैं स्पाइन में, और इस एमआरआई में हमको ये तीनों ही चीजें नॉर्मल दिख रही हैं। इसी तरह एमआरआई का एक दूसरा कट होता है जिसको कि हम एक्सियल कट कहते हैं। एक्सियल कट ऐसा है कि जैसे मैं ऐसे काट के देख रहा हूं बॉडी को और पैर की तरफ से देख रहा हूं, तो ये जो कट होते हैं ये ऊपर से नीचे तक चलते हैं स्पाइन में। इस कट में अगर आप देखें, हम इस लेवल पे देखते हैं, ये गोल चीज जो है ये है डिस्क, और इसके पीछे ये सफेद चीज जो दिख रही है ये है नस, और पीछे ये जो चीजें दिख रही हैं ये है पीछे के स्पाइनल एलिमेंट्स जो होते हैं जिनको कि हम स्पाइनस प्रोसेस या लेमाइना कहते हैं। तो इस कट में भी हमको ये गोल चीज जो है, जो नस है स्पाइनल कॉर्ड, वो अच्छे से हमें दिखनी चाहिए। अगर ये कभी दब रही है या फिर गोल की जगह इसकी शेप बदल गई है या फिर आगे से डिस्क पीछे आके इसको दबा रही है, तो इसका मतलब ये है कि स्पाइनल नर्व पे या फिर स्पाइनल कॉर्ड पे किसी तरह का प्रेशर है। तो बेसिकली एमआरआई में ये दो तरह की इमेजेस होती हैं जिनसे कि हमें अंदाजा लग जाता है कि हमारे एमआरआई में क्या दिक्कत है। Thank you.